हाई गाईज मेरा नाम है दिपतनों आप सभी देख रहो मेरी चैनल दिपतनों शिलको दो स्वागत है आप सभी का फेस्बूक पेज का ABCD शो का 15 एपिसोड पे दोस्तों लास्ट एपिसोड पे भी आप लोगों का काफी जादा सपोर्ट मिला है उस एपिसोड पे भी आप ल कोश्चन जो दोस्तों आपने किया है यह बहुत बहुत इंपोर्टन कोश्चन है और हर एक क्रियेटर के लिए एक बहुत ही बरा सवाल है वो है फॉलोर बर नहीं रहा है सर इंक्रिस कैसे करे वीडियो बनाओ यह बहुत सारे क्रियेटर का ने पुराने क्रियेटर का हर एक creator का question है और आज मैं इस question को बहुत ही अच्छे से explain करने वाला हूँ तो वीडियो को कही से skip मत करना पूरा देखना तो ही पूरा knowledge मिलेगा आप लोगो तो दोस्तो जैसे ही हमारे page पे follower नहीं बरता है या फिर हमारे follower जल्दी से नहीं बरते है तो हमारे मन में हमेशा एक question चलता रहता है कैसे follower को जादा करो मगर हम as a creator यह नहीं चोजते कि क्यों हमारा जो follower है वो बर नहीं रहा है ऐसा क्या mistake हम से हो रहा है कि हमारा follower नहीं बर रहा है या फिर ऐसा जो pages है जो already popular है जो original authentic content बनाते है वो लोग क्यों grow कर रहा है और हम क्यों नहीं कर पा रहे है यह question हम हमसे पूछते नहीं है जिसके बज़े से हमारा answer नहीं मिलता और हम सिर्फ एक ही चीज़ को सोचते रहते हैं कैसे भी करके हम हमारा follower को बरा ले यहाँ पे ऐसा कोई रामबान नहीं है जैसे आपने कुछ एक trick लगा दिया और एक ही दिन में आपका follower boom हो जाएगा बर जाएगा ऐसा कोई trick नहीं होता है मगर अगर आपका थोरसा बुद्धी को लगाओगे facebook पे तो आपका page भी grow होना शुरू हो जाएगा तो आप बात करता हूँ वो कैसे मानलो आपने एक page create किया उस पे follower नहीं बर रहा है सबसे पहला question आपको आपसे पूछना है क्या मैं जो page बनाया हूँ उस page का जो niche audience है वो facebook के लिए correct है या नहीं है अगर आप जिस niche पे काम कर रहे हो मतलब जिस category का page बनाया हो उस category में demand नहीं है facebook पे लोग interest नहीं है तो आपका page कभी भी grow होने का chances नहीं है तो सबसे पहले आपको आपका जो niche है उसको choose करने में बहुत ज़्यादा research करना परेगा कि facebook पे कौन से कौन से niche का ज़्यादा growth rate है ताकि मैं अगर as a creator page बनाऊ तो मेरा content चले तो say for example मैं अभी आप लोग को एक दो example दूँगा कि niche कैसे select किया जाता है facebook पे news page जो बनते है बहुत ज़्यादा चलता है जो original news page होते है मैं कोई भी duplicate on original के बात नहीं कर रहा हूँ क्योंकि news हर किसी का जो interest है वो news पे रहता है हर किसी तरीके का audience जो है वो news देखता ही है और facebook पे सबसे ज़्यादा audience 18 to 24 and then 24 to 34 age का रहता है तो उन लोगों को किस तरीके का news पसंद है उस तरीके का news page अगर आप create करोगे वो भी original content के साथ तो आपका facebook platform पे growth होने का chances बहुत ज़्यादा बर जाता है उसी के उपर जो लोग craft page बनाते है facebook पे craft page का बहुत ही ज़्यादा दबदबा है आप देख लेना एक एक craft page का जो content होता है वो millions पे भी होता है मगर यहाँ पर भी आपको जो करना है अगर craft content को लेकर आप काम करना चाते हो तो आपको खुझ से craft content बनाना है ऐसा नहीं किसी दूसरे का तीसरे का content उठाके page पे डाल दिया यह niche भी बहुत अच्छा growth होता है facebook platform पे अब बात कर लेता हूँ और एक niche का जिसका नाम है music music हर किसी बंदे को सुनना पसंद होता है तो हर कोई अगर facebook पे मतलब जूरते है facebook से link है तो वो music सुनते ही रहता है जो भी content उसके facebook feed पे आता है और music भाले content का जो share है बहुत जादा level पे होता है जिसके बज़े से growth भी बहुत fast होता है मगर यहाँ पे as a creator आपको खुद music पे रूची रहना चाहिए खुद music बनाना है ऐसा नहीं किसी दूसरे तीसरे का content लिया और आपने page पे music बाला video डाल दिया उससे कुछ नहीं होगा वो सिर्फ time pass होता है तो इसलिए आपको मैं जो समझाने की कोशिश कर रहा हूँ यह वो है कि आपको niche जो है आपका जो niche होगा वो आपको find out करना है और वो niche Facebook पे engageable हो इसके तरब भी आपको ध्यान रखना है अगर यह करोगे तो आपका जो आभी question था के follower नहीं बर रहा है वो follower धीरे धीरे grow होना शुरू हो जाएगा और गनी के लिए उसके बाद दोस्तों हम क्या करते है group में सही तरीके से share नहीं करते अगर आप चाते हो as a creator आपके content को initial time पे group में share करने का तो उसका एक particular way होता है आप as a page admin page owner खुद का content को किसी भी दूस्ते group में share नहीं कर सकते हो इस case पे कैसे आपको आपका content को share करना है उसके उपर already मैंने वीडियो बना के रखा हूँ तो अगर वो देखोगे तो आपको सही तरीका मालूम परेगा कि कैसे group में आपको आपका content को share करना है और उसी के साथ आपको कोई भी group में join करके कोई भी group में content को नहीं डालना है आपका जो नीशे आपका जो audience है उस audience से जुरे जो भी group है उस category से जुरे जो भी group है बरे-बरे group उस पे आपको join होना है उसके बात उस group में आपको content को share करना है तब जाके आपको value मिलेगा तो ये सारे छोटे-छोटे चीज होते है मगर आप लोग सठीक चीज को सठीक way में करते नहीं हो page पे जिसके बज़े से आपको दिक्कत का सामना करना पड़ता है और ऐसा question आए दिन आता रहता है मेरे चैनल पे के follower कैसे बरा है अब दोस्तों मैं बात करूंगा follower बराने के लिए आपका और एक trick वो है video fast 2020 में facebook का साफ साफ कहना है जो बंदा page पे video content डालेगा उसका growth जादा होगा as compared to जो image डालता है या text डालता है तो आपको regular basis पे खु अपने category से डालते रहना है video को वो video आप हमेशा 3 minute नहीं तो 3 minute के जादा वाला डालने की कोशिश करना इस पे भी बहुत जादा growth मिलेगा अगर आप 3 minute का जादा वीडियो डालोगे क्योंकि facebook का algorithm अभी फिर हार 2020 में 3 minute नहीं तो 3 minute के जादा वाला वीडियो को जादा algorithmic benefit दे वीडियो का SEO वीडियो जो भी आप डालोगे उसको properly SEO करके ही डालना है title, description, tag बराबर से लिखके डालना है अब आप सोच रहे होंगे ये सब चीज हम सीखेंगे कहा से तो page SEO के बारे में video SEO के बारे में already video बना के practically देखे रखा हूँ मेरे चैनल पे सिर्फ आप लोगों को ज कैसे अच्छे से सजाया जाए उसके ऊपर detailing में page setting करके playlist है मेरे चैनल पे वापे मैंने 5 वीडियो अभी तक चोर के रखा हूँ अगर आपको एकदम initial से advanced level पे page setting करना मतलब आप चाते हो तो आप उन videos को देखो और अपना page setting को सुधार करो जिससे आपको आपका SEO benefit page के हबाल आपको one minute engagement आप जो भी वीडियो डालते हो उस वीडियो पे एक मिनिट तक कोई भी audience को जो आपके page के follower से उसको पकर के रखना है अगर वो काम कर दिया तो आपका follower जल्दी जल्दी बरेगा क्योंकि एक मिनिट तक अगर जादा view आएगा तो आपके page के engagement और reach दोनों बर जा टाइम पे आप hook करो audience को ताकि audience आपके वीडियो पे पकर के रख पाओ ऐसा नहीं कि क्लिक किया और चला गया ऐसा नहीं होना चाहिए उसके बाद दोस्तो consistency आपने एक वीडियो आज डाला 10 दिन बाद और एक वीडियो डाला फिर एक महिने बाद और एक वीडियो डाला ऐस नहीं होना चाहिए consistency होना चाहिए मानलो आप वीडियो डालते हो रोज तो रोजाना एक वीडियो आपको डालना ही है वो कुछ भी हो जाए आपको डालना ही और Facebook पे आप maximum एक दिन में तीन वीडियो डालो minimum एक वीडियो डालो ये best रहता है जो भी आप कर सकते हो आपके capacity क अनुसार करते रहो Facebook platform पे मागर consistency maintain करना बहुत ज़्यादा जरूरी है अगर आप चाहते हो आपका एक engagement level बरकरार रहे regular basis पे आपके page पे अब बात करता हो दोस्तो audience आपको सबसे पहले समझना परेगा आपके page का audience कौन सा है क्या आपका audience below 18 है क्या आपका audience above 18 है क्या आपका audience above 35 है यह आपको सबसे पहले समझना परेगा और audience का जो demand रहेगा उस topic पे आपको content बनाते रहना चाहिए यह चीज आप लोग जो भी मैंने बोला उस पे से मैं जब भी page को check करता हूँ तो मैंने देखा 1% लोग ही इन सारे चीजों को follow करते है और बाकी के जो 99% लोग है वो स सबसे पहले category का कुछ नाम निशान नहीं है जो भी मिल रहा है डालते जा रहे हैं तो उससे क्या होगा उससे कैसे follower बरेगा और फिर खुद का original content नहीं डालते हैं दूसरे का content लेके page पे डालते हैं तो initial पे जब तक Facebook algorithm के पकर में नहीं आता है तब तक तो कोई भी viral किसी का दूसरे का content डालके page पे वीडियो भाइरल भी कर लेता हैं अगर जैसी पकर में आता है page पे restriction आता है और restriction आने के बाद Facebook reach को automatically कम कर देता है और उसके बाद आके आप लोग पूछते हो सर अब reach को कैसे बराए ऐसा तो मैंने कर दिया अरे किया क्यों पहले सीखो चीजों को मै तो बता ही रहा हूँ सीखने के लिए इन सारे चीजों को सीख के काम करोगे तो ही आगे जाके page organic लिए grow होगा ऐसा कुछ भी नहीं है कि Facebook में बहुत सारे लोगों का मैंने अभी article पे लिखते हैं बहुत सारे लोग कि organic reach down on Facebook organic reach बहुल के कोई चीज नहीं है मगर अभी भी मैं आपको कहता हूँ organic reach अभी भी Facebook पे है मगर उस reach को अगर आपको पकरना है उस race पे अगर आपको जाना है तो आपको एक particular niche ऐसा select करना परेगा जिस पे growth है Facebook पे क्योंकि share अगर content होता जाएगा तो देखना आपका page भी grow होगा वो भी organic लिए और ये आप लिखके रख सकते हो सर फिर आप खुद क्यों नहीं बना लेते हो page खुद क्यों नहीं बरा लेते हो अरे भाई मैं जो content बनाता हूँ उस content का Facebook page पे demand नहीं है वो YouTube पे demand है इसलिए आप अभी video देख रहे हो मेरा तो इसलिए मैं बोलता हूँ niche बहुत ही जादा important है अब मैं चला जाता हूँ दूस दूसरे question के तरफ दूसरा question पूछा गया है सर मेरे video पर view नहीं आ रहा है घूम फिर के एक ही जगा पर ये question भी आता है video पर view नहीं आ रहा है इसका मतलब आपके video पर हो सकता है इस video का engagement और reach नहीं हो रहा है engagement reach इसलिए नहीं हो रहा है हो सकता है आपका niche का कोई demand नहीं है facebook पे even ये भी हो सकता है आपके video पर hook नहीं है लोग attract नहीं होता है आप हो सकता है आपका video का title, description, tag, thumbnail आपने optimize किये ही नहीं हो आपके video का जो ratio है aspect ratio जिसको resolution भी कहा जाता है वो हो सकता है square बाला format में नहीं है one is to one ratio में तो इन सारे चीजों को आपको improve करना होगा तभी आपके video पर view आएगा engagement आएगा reach बरेगा तो ये सारे चीज बहुत basic चीज है सिर्फ आपको practice करते रहना है regular basis पर तो जरूर बीडियो पर view आएगा अब बड़ता हूँ आगे third question के तरफ ये तो बहुत सारे जनों का ये question आता है sir 370 follower है लेकिन जब मैं कोई post upload करता हूँ तो एक भी like नहीं आता है क्यूँ ऐसा क्यूँ अच्छा मानलो 370 follower को ज़्यादा follower नहीं होता है मंगर फिर भी follow है page पे फिर आपका जो भी आप content डाल आते हो उस पे क्यों like नहीं आता क्यों engagement नहीं आता तो इसका सबसे बड़ा reason यह है आप जब भी Facebook page पे कोई video को डालते हो तो Facebook at a time वो 370 लोगों तक आपके video को पहुचाता नहीं है पहले 10 लोगों को यह video दिखने में आता है उस 10 में से अगर 5 लोग भी उस video को देख ले तो आपको 50% का click through rate हो जाता है अगर 10 लोगों में से 5 लोग भी देख ले तो अगर 5 लोग देखता है video तो Facebook algorithm को लगेगा नहीं इस video पर कुछ अच्छा चीज है इसलिए हमने जो 10 लोगों को दिखाया उसमें से 5 लोगों ने देखा और 5 लोगों ने अच्छा खासा watch time दिया है एक मिनिट से ज्यादा तक इस video को देखा है अगर ऐसा होगा तो Facebook क्या करेगा next 20 लोगों को उस video को reach करवाएगा अगर आपने वीडियो डाला और 10 में से एक लोगों ने open किया तो Facebook के algorithm को लगेगा आपके वीडियो पे दमखम नहीं है लोग interested नहीं आपके वीडियो पे click करके open करने के लिए देखने का जिसके बज़े से Facebook का algorithm और 20 लोगों को आपका वीडियो पहुचाएगा ही नहीं तो अगर reach ही नहीं होगा, engage ही नहीं होगा लोग तो आपके वीडियो पे like कहा से आएगा, view कहा से आएगा तो इसे लिए आपके वीडियो को thumbnail जो होता है, first look जैसे एक book का cover होता है वैसे ही आपके वीडियो का thumbnail होता है उस thumbnail को जितना हो सका attractive बनाईए और first एक minute पे hook रखिए वी Facebook algorithm को ये signal pass हो जाए, जिसको भी मैं वीडियो दिखा रहा हूँ, वो click कर रहा है, वो उस वीडियो पे time spend कर रहा है, तो इस वीडियो पे दमखम है और Facebook का algorithm आगे और भी लोगों को उस वीडियो को reach करवाएगा, जिससे आपके वीडियो पे like आने का और watch time मिलने का chances बहुत जादा हो जाएगा, तो ये सारे चीज आपको as a creator समझना है, अब बात करता हूँ, चौथे question को लेके, वो है sir, हम page के वीडियो यूट्यूब पर upload कर सकते है, क्या? ये एक basic question है, ABCD show है, इसलिए मैंने pick किया, आप आपके Facebook के content अगर खुद originally create करते हो, और उस content को आप YouTube पे भी upload करते हो, कोई दिक्कत नहीं है, ये वाइस वर्सा है, अगर आपने content YouTube पे डाला है, आपका खुद का original content है, कहीं से लेके नहीं डाला है, तो उस content को आप Facebook पे भी डाल सकते हो at a time, मगर यहाँ पर ये चीज़ ध्यान रखना परेगा, आपने जो YouTube पे डाला है, वो एक मह पहले का content है, और फिर उसी content को किसी 10 आदमी ने उठा के अपने Facebook पे डाल दिया, और उसके बाद उसी content को आप download करके आपके Facebook पे डाल रहे हो, इस time पे आपका content reused हो जाने का खत्रा रहेगा, तो ऐसा मत करना, जब आप YouTube पे upload करते हो, या Facebook पे अप्लोड करते हो, उसी time आप दोनों platform पे interchange करके content को डाला करो, ताकि ऐसा नौबत ना आए, आशा करता हो, ये answer से हरे creator का doubt clear हो गया है, अब बरता हो, आज का last question, वो है भाई, आपका WhatsApp नमबर दे दो, मुझे बहुत problem हो रहा है, और ये question बहुत बार मेरे जो comment section है, उस पे पूछा जाता है, और उस पे phone number भी दिया जाता है, तो सबसे पहले मैं एक चीज़ आप लोग को बता देता हूँ, कि आप लोग मेरे comment section में आके, कभी भी आपका phone number मत दीजिए, आपका वो privacy है, आप share कर रहे हो, हो सकता है, मेरा नाम लेके, कोई तीसरा आदमी आपको phone करके कहेंगे, कि मैं आपका help करू और बाद में आपका page को hack कर लेगा, फिर मुझे आके आप ये मत बताना, कि मैं दिप्तनू सर को ही share किया था, क्योंकि दिप्तनू सर ना तो किसी को अपना whatsapp number, ना तो अपना phone number देता है, ना तो कभी भी किसी को phone number से call करता है, मुझे अगर आपको contact करना है privately, तो आप सिर् dot diptanu, shil.diptanu, वो एक ही Instagram account है, verify कर लेना about section में channel पे मैंने मेरा Instagram link को दे के रखा है, तो उसी Instagram पे आना, और उसी Instagram पे मुझे कोई भी आपका जरूरत है, तो question पूछना, मैं जब भी free होता हूँ, हार किसी का response करने की कोशिश करता हूँ, वहाँ पे, मगर time सायद जादा apply नहीं कर सकता हूँ, क्योंकि मैं दूसरा काम धाम भी करता हूँ, तो इसलिए आपको थोड़ा patience रखना है, आप और एक जानकारी मैं आप लोगों को दे देता हूँ, मेरे ही जैसा, मेरे ही content के तरह content बनाने वाले बहुत दुकान खोल गये है, अभी YouTube platform पे, तो अगर आप उन दुकानों में जाते हो, तो अगर कोई मेरे नाम से आपको ठगने की कोशिश करते है, तो उस जाल में मत फसना, मैं सिर्फ Instagram एकाउंट पे ही बात करता हूँ, मेरा एक ही Instagram है, इस पे आना, और मैंने बहुत सारे लोगों का ये देख रहा हुआ भी, कि जैसी मैं कोई भी Health Checkup वीडियो करके अपने चैनल पे डालता हूँ, उसके बाद ही वो जो दुकान बाले लोग होते है, वो उन लोगों को कांटाक्ट करना शुरू करते है, आपका ये इशू है, चलिए मैं ठीक कर दूँगा, आपका वो इशू है पेज़ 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 मेरे बीडियो जो भी आता है, उसके बाद अगर कोई भी आदमी आपसे कांटाक्ट करता है, सबसे पहले ये आपका डिसिशन होगा, कि आप उसको सारे डिटेल श्यार करोगे, उसको पैसा दे के काम करवाओगे, या नहीं, यहाँ पे दिपतनुशिल चैनल का कोई लेना देना नहीं रहेगा, यह सिर्फ और सिर्फ में एवार करने के लिए, सतर्क करने के लिए आप लोग को बता रहा हूँ, ताकि ऐसे जाल फरे भी में आप लोग मत फसो, आशा करता हूँ दोस्तों, आज का ये एपिसोड भी आप लोग को काफी पसंद आया होगा, अगर पस नेक्स्ट एपिसोड पे आप चाहते हो कि आपका कोश्चन पिक हो, तो इस वीडियो के कॉमेंट सेक्शन पे जरूर कॉमेंट करके जाना, तो नेक्स्ट एपिसोड में मैं आपका कोश्चन को पिक करूँगा, और एक नया एपिसोड के साथ आपके सामने आऊँगा, आज के इस वीडियो पे इतने हैं दोस्तों तब तक आप लोग खुश रहो आबाद रहो और ममी पपा का नाम कर दोस्तों पाई